नमस्कार, स्वागत है आपका बिजनेस टुडे पे। मैं हूँ सिद्धार्थ जराबी और आज बात करेंगी दो बड़ी नौकरियों को लेके जो स्कीम्स और घोषणाएँ हुई हैं उनके बारे में। एक तरफ अग्निपथ और दूसरी तरफ 10 लाख सिविलियन नौकरियाँ, और आने वाले एक डेढ़ वर्ष में नौकरियों की भरमार, हर तरफ नौकरियाँ ही नौकरियाँ, जिनमें से 10 लाख सिविलियन और इस वर्ष में ही छियालीस हजार जवानों की भर्ती हमारी तीनों सेनाओं में, थल सेना, वायु सेना और हमारी नेवी में। और इस विषय पे आगे चर्चा करने से पहले एक बारी दो मंत्रियों की बात सुन लेते हैं। श्रीमान राजनाथ सिंह जी, देश के रक्षा मंत्री, और श्री अनुराग ठाकुर, देश के सूचना प्रसारण मंत्री। आइए सुनते हैं उन्होंने इन दोनों विषयों पे क्या कहा।
अग्निपथ नामक एक ट्रांसफॉर्मेटिव योजना हम ला रहे हैं, जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस में ट्रांसफॉर्मेटिव चेंजेज लाकर उन्हें फुली मॉडर्न और वेल इक्विप्ड। अग्निपथ योजना में भारतीय नौजवानों को बतौर अग्निवीर आर्म्ड फोर्सेस में सेवा का अवसर प्रदान किया जाएगा और यह योजना देश की सुरक्षा को मजबूत करने व हमारे युवाओं को मिलिट्री सर्विस का अवसर देने के लिए लाई गई है।
देश के युवाओं के लिए 10 लाख रोजगार देने की बात कही। सरकारी नौकरी भारत सरकार के अलग अलग मंत्रालय और डिपार्टमेंट्स को माननीय प्रधानमंत्री ने निर्देश दिए हैं कि अगले 18 महीनों के अंदर 10 लाख भर्तियाँ की जाएँ। ये देश के युवाओं के लिए एक बड़ी खबर है।
तो ये थी मंत्रियों की बात। और अब पहले बात करते हैं agnipath scheme की। ट्विटर पे ट्रेंड कर रहा है अग्निपथ, और ये अग्निपथ क्यों? हो सकता है कि सरकार ने श्रीमान हरिवंश राय जी बच्चन, अपने देश के इतने बड़े जो कवि थे, उनके द्वारा लिखी गई रचित अग्निपथ कविता से प्रेरणा ली हो। और अगर आपने अग्निपथ पढ़ी नहीं है, सुनी नहीं है, तो एक बारी उन पंक्तियों को, हालाँकि ना हरिवंश जी की तरह और ना श्रीमान अमिताभ बच्चन जी की तरह मैं उच्चारण कर पाऊँगा, फिर भी प्रयास करूँगा, क्योंकि जो उस कविता में है वही इस agnipath scheme का उद्देश्य है। मोटा-मोटा अगर माने इस बात को तो अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ, वृक्ष हों भले खड़े, हो घने हो बड़े, एक पात्र छां भी मांग मत मांग मत मांग मत, अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ। तू ना थकेगा कभी, तू ना थमेगा कभी, तू ना थकेगा कभी, तू ना थमेगा कभी, तू ना मुड़ेगा कभी, कर शपथ कर शपथ कर शपथ, अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ। और आप ध्यान दें जो अब कहा जा रहा है, यह महान दृश्य है, चल रहा मनुष्य है, अश्रुस्वेद रक्त से लथपथ लथपथ लथपथ, अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ। और मैं जितना इसको पढ़ पा रहा हूं और जितना मैं समझ पा रहा हूं, तो मुश्किलों के रास्ते पे चलने के लिए, देश के लिए, जमीन के लिए, मातृभूमि के लिए, राष्ट्र के लिए बलिदान देना, अपना खून बनाना, अपना सर्वस्व मां भारती को पेश करना, इसके लिए एक प्रकार से ये प्रेरणा है। और मुझे, मैं बार-बार ये बात कहूँगा कि मुझे ये नहीं पता कि हमारे रक्षा मंत्रालय ने, केंद्र सरकार ने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अग्निपथ के नाम के पीछे जो रचना है ये, उससे प्रेरणा ली है कि कोई और कारण है, क्योंकि ये जो जवान छियालीस हजार इसी वर्ष नब्बे दिनों में उनकी भर्ती की प्रक्रिया चालू होगी, जो दो साल से बंद पड़ी थी कोविड काल जब शुरू हुआ तब से, उन छियालीस हजार लोगों को जो भर्ती में हमारे देश के युवा जाएंगे उनको अग्निवीर कहा जाएगा। उनकी एक्स सर्विसमैन उनको नहीं कहलाया जाएगा जब उनकी चार साल की जो सेवा है वो सेवा समाप्त होगी। उसमें से पच्चीस प्रतिशत यानी साढ़े ग्यारह हजार करीब के लोगों को रिटेन किया जाएगा आर्मी में लंबे और समय के लिए। जवान की जो अवधि है हमारी सेनाओं में, अगर उसको एवरेज हम देखें तो लगभग पंद्रह वर्ष की सेवा एवरेज पे मिलती है। यहाँ चार साल का एक प्रकार से ये शॉर्ट टर्म एम्प्लॉयमेंट है और इससे जो पच्चीस प्रतिशत निकल के बचेंगे वो शायद और लंबे जाएंगे। और इसमें जो सरकार द्वारा कहा जा रहा है और आ, कई सेना के पूर्व अधिकारियों का, जनरल्स का और लोगों का इस पे एक दूसरा रुख है, उनके कुछ और कमेंट्स हैं, बट जो मेन चीज इसमें ये आती है कि चार साल के लिए एक फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट एक प्रकार से रिक्रूटमेंट का होगा। चार साल की नौकरी जब समाप्त हुई तो क्या मिलेगा इस अग्निवीर को जो आगे कंटिन्यू नहीं करेगा? तो पहले साल में पैकेज करीब पौने पांच लाख रुपए की और ये बढ़ते बढ़ते छह लाख बयानवे हजार रुपया चौथे वर्ष में हो जाएगा, यानी पौने पांच से करीब करीब सात लाख की जो ये है। साथ में ये मैंने धनराशि की बात की, सैलरी की बात की, risk and hardship, ration, dress, travel allowance जो मिलती हैं वो मिलती रहेंगी और एक सेवा निधि होगी लगभग पौने बारह लाख रुपया चार वर्ष के बाद, जो इनकम टैक्स आ, से महफूज रहेगा, इनकम टैक्स इस पे नहीं लगेगा और 30 परसेंट इस पैसे का जो अग्निवीर है वो खुद देगा और डेथ के समय कॉम्पेंसेशन इंश्योरेंस 48 लाख की और एडिशनल एक्स ग्रेशिया जो कहा जाता है वन टाइम 44 लाख का, और जो बची हुई अवधि हो उस चार साल के कार्यकाल की शॉर्ट टर्म सर्विस की, उसका जो सैलरी का कंपोनेंट है वो उस अग्निवीर के लिए जो देश की रक्षा में अपने जीवन को बलिदान करेगा। और कॉम्पेंसेशन भी मिलेगा डिसेबिलिटी के लिए, उसके भी अलग-अलग मापदंड बोले गए हैं। ट्रेनिंग उसी प्रकार की होगी, पूरे देश से रिक्रूटमेंट होगी, सेंट्रलाइज्ड ट्रांसपेरेंट सिस्टम होगा, ऑनलाइन व्यवस्था का भी इसमें इस्तेमाल होगा, स्किल गेनिंग की सर्टिफिकेट मिलेगी और सेवा निधि जो मैंने आपको बताया वो भी एक यकमुश्त मिलेगी। और सरकार का कहना है कि इससे आर्म्ड फोर्सेस को क्या मिलेगा, एक यंगर प्रोफाइल जो जवान की होगी, यानी युवा होंगे और वो युद्ध में ज़्यादा प्रिपेयर्ड होंगे और सबसे बेस्ट, वैसे भी भारतीय सेना में किसी भी प्रकार की कोई भी त्रुटि छोटी मोटी रह जाती होगी तो, बट ये बहुत डिफिकल्ट टेस्ट है जो लोग महीनों सालों इसके लिए तैयारी करते हैं और आपने बहुत वीडियो ऐसे देखे होंगे और वो एक बड़ा प्रचलित भी है वीडियो जिसके साथ एक गाना चलता है, फीलिंग प्राउड इंडियन आर्मी, जंग के मैदान में कभी नहीं हारती। अगर आपने वो भी सुना हो, वैसे वीडियो देखे हो तो आप खुद इस बात से भलीभांति वाकिफ रहेंगे। और अगर आप दूर ग्रामीण क्षेत्रों में भी गए हो, सुबह पाँच बजे आप देखेंगे कोई नहीं होगा, ओस भी नहीं सूखी होगी, पर वो युवा जवान बनने के उस ख्वाब में लगा हुआ होगा, मेहनत कर रहा होगा, कई बारी नंगे पांव भाग रहा होगा। और इसका एक और पहलू है कि बचत कितनी होगी, क्योंकि देखिए ये दूसरा पक्ष जो कहा जा रहा है वो पक्ष है कि जो हमारा ओवरऑल रक्षा बजट है, जो केंद्र पे रक्षा बजट है, और ये पैरामिलिट्री और होम मिनिस्ट्री, सीआरपीएफ, बीएसएफ से अलग है, इस बात को समझ लीजिएगा। ये केवल रक्षा मंत्रालय का जो बजट है और रक्षा मंत्रालय में सर्विंग जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, जो वर्दी पहनते हैं और जो वर्दी नहीं पहनते हैं, ऐसे लोगों की भी भर्ती होती है जिसे डिफेंस सिविलियन एम्प्लॉइज कहा जाता है। उस पे हम अभी चर्चा नहीं करेंगे। तो जो पूरा डिफेंस बजट इस वित्तीय वर्ष के लिए बताया जा रहा है, जो बजट में पास हुआ, वो सवा पांच लाख करोड़ है, जिसमें से करीब करीब सवा लाख करोड़ पेंशन के लिए माना जाता है। तो सवा लाख करोड़ एक बहुत बड़ा अमाउंट है पेंशन के लिए। और ये कहा जा रहा है कि ये जो नई एक प्रक्रिया लाई जा रही है और जो इमीडिएटली इंप्लीमेंट हो रही है, और कुछ सेवानिवृत्त अधिकारियों ने, सेना के अधिकारियों ने ये कहा है, ट्विटर पे जाके बोला है कि इसका ट्रायल होना चाहिए था पहले, टूर ऑफ ड्यूटी कॉन्सेप्ट का, इसको नहीं किया जा रहा है, वो इसका क्रिटिसिज्म कर रहे हैं। तो ये कहा जा रहा है कि जो 16-17 साल की अवधि के जो नॉर्मल प्रकार की रिक्रूटमेंट होती थी, उसमें करीब साढ़े ग्यारह करोड़ रुपया एक जवान पे खर्चा होता था, उसकी एवज में ये खर्चा कम होगा। अब आने वाले दिनों में इस पे और भी आ, कई बातें निकलेंगी, इसमें सही कितना क्या असर पड़ेगा। भारतीय सेना का एक अपना अलग प्रकार का रिक्रूटमेंट की फिलॉसफी और जो सेना में जाता है उसका जीवन कंप्लीटली बदल जाता है, और जो स्टैंडर्ड्स होते हैं, आखिरकार नौकरी तो है पर ये ऐसी नौकरी है जिसमें पूरी चांस ये भी है कि युद्ध में जवान और अफसर दोनों की जान जा सकती है। और भारतीय सेना इसमें बड़ी मानी जाती है दुनिया भर में कि यहाँ पे जो अफसर है वो पीछे से बैठ के नहीं, कई बारी युद्ध में हमने देखा है कि अफसर और जवान साथ में गोली खाने के लिए तैयार रहते हैं। तो अग्निपथ की जो वो लाइंस थी, शायद ये क्या स्कीम का फायदा होगा, रक्षा बजट में कितना सेविंग होगा, वो कहाँ पे इस्तेमाल होगा, क्या हमारी जो सेनाएं हैं वो ज्यादा तकनीकी ओरिएंटेशन की होंगी, क्या ड्रोन्स और नई तकनीकों से युद्ध लड़े जाएंगे और कितने जवान की आवश्यकता होगी, इस पे जो विशेषज्ञ हैं, जो एक्सपर्ट हैं, वो ज्यादा टिप्पणी कर पाएंगे। तो ये अग्निपथ की बात। और जाते जाते आपसे प्रधानमंत्री ने जो आज सुबह सवेरे एक ट्वीट किया, जिससे एक और खुशी की लहर निकल पड़ी। और मैं ये कहूंगा कि आज मंगलवार के दिन 14 जून को दो बड़ी जो घोषणाएं हुई, नौकरियों की भरमार, चाहे वो रक्षा में हो और चाहे वो सिविलियन क्षेत्र में हो, 10 लाख यानी कि 1 मिलियन नौकरियां पूरे जो केंद्रीय कोटा में है, उसमें सारे मंत्रालय आते हैं और उसमें डिफेंस के सिविलियन एम्प्लॉयज भी आते हैं, रेलवे विभाग आता है, पोस्टल विभाग आता है, और 2020 के डेटा के अनुसार इनमें से कई विभागों में काफी भर्ती का स्कोप था। पिछले वर्ष कहा जाता है कि लगभग अठहत्तर हजार भर्तियां हुई थी, तो अगले डेढ़ साल में चुनाव आते आते 2024 के ये भर्तियां होंगी। तो जो नौकरी की कमी और महंगाई की मार एक जो चल रही है, शायद उसमें कुछ रिलीफ मिलेगा आम आदमी को और उन युवाओं को जो एक रोजगार और अपना जीवन बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तो अग्निपथ और साथ-साथ में सिविलियन क्षेत्र में भी नौकरियां खुल रही हैं। यही थी आज की बात। आप जरूर देखते रहिए बिजनेस टुडे। आपसे फिर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।
वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।